राइली रूसो ने ठोका शतक ऐसा करने वाले पहले बल्लेबास रूसो ने पारी में लगाए आठ छटके राइली रूसो ने बांगलादेश के खिलाब तूफानी पारी खेलते हुए केवल बावन गेंदों पर शतक जमा दिया वो T20i World Cup के तिहास में साथ अफरिका के और शतक लगाने वाले पहले बल्लेबास बने तो वहीं दुनिया के नववे बल्लेबास बने गेल ने T20i World Cup में दो बार शतक लगाने का कमाल किया है वहीं राइले रूसो इस T20 आई वर्लकप में शतक लगाने वाले पहले बल्लेबाज भी बन गया मदादे राइले रूसो के अलावा डिकॉक ने भी तूफानी अंदाज में बल्लेबाजी की और 38 गेंदों पर 33 टरंड बनाई दोनों ने मिलकर बांगदेशी गेंद बाजियों की जम कर धोनाई की इससे पहले T20 आई वर्लकप में साथ अफरिका ने टॉस जीत कर पहले बैटिंग करने का फैसला किया था मैच में रोसो ने केवल 52 गेंदों पर शतक पूरा किया ये T20 इंटनाशनल में रोसो का दूसरा शतक है मता दें पिछली दो पारियों में रोसो का ये दो शतक है एसे पहले भारत क्लाप 4 अक्टूबर 2022 को इंदो टीट्वेंटी में रोसो ने दमाकेदार नाबाद 109 की पारी खेली थी हाला कि पिछला मैच बारिश के वज़े से रद हुआ था जिसके कारण रोसो बलेबाजी नहीं कर पाए थे ऐसे में हम कह सकते हैं कि लगातार दो पारी में बलेबाजी करते हुए T20 इंटनाशनल में शतक जबाने का कमाल वो कर चुके है सथ उफ्रिकाई टीम ने इस मैच में पहले बलेबाजी करते हुए 20 ओवर में पांच वगेट के नुकसान पर 205 रन बोट पर लगा दिये थे मांगलेदेश को जीत के लिए 206 रनों का टार्गेट मिला था